हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम ओपेरॉन कंसेप्ट के बारे में पढ़ेंगे। हम सब जानते हैं कि बैक्टीरियल सेल के अंदर या प्रोकैरियोट्स में जीन एक्सप्रेशन का एक मेथड होता है जिसे ओपेरॉन कंसेप्ट कहा गया था। यह 1961 में जैकब और मोनाड ने बताया था कि several genes are express as a unit, उनको हम कह सकते हैं ओपेरॉन। ओपेरॉन का मतलब हो गया कि कुछ ऐसे जीन्स जो पर्टिकुलर एक फंक्शन से रिलेटेड होते हैं या एक एक्टिविटी से रिलेटेड होते हैं, वो एक साथ एक्सप्रेस होते हैं, तो उन जीनों के ग्रुप को हम ओपेरॉन कहते हैं। तो operon is a group of several genes that are express as a unit. यहाँ पर ओपेरॉन दो टाइप के होते हैं, कंपोज्ड ओपेरॉन और डिवाइडेड ओपेरॉन। कंपोज्ड ओपेरॉन का मतलब ये होता है कि कंपोज्ड ओपेरॉन के जो ओपेरॉन से रिलेटेड सभी जीन्स होते हैं वो जेनेटिक मटेरियल में एक साथ प्रेजेंट होते हैं एक सीक्वेंस में, जबकि डिवाइडेड ओपेरॉन के एक साथ नहीं होते, अलग-अलग जगहों पर उसके जीन्स होते हैं। एग्जाम्पल्स हैं कि कंपोज्ड ओपेरॉन के लेक और एरेबिनोज ओपेरॉन, और जो एमिनो एसिड के ओपेरॉन है ट्रिप्टोफैन ओपेरॉन और हिस्टिडीन ओपेरॉन, वो डिवाइडेड ओपेरॉन के एग्जाम्पल्स हैं। आज की इस वीडियो में हम सिर्फ LAC OPERON के बारे में पढ़ेंगे। LAC OPERON को हम लैक्टोज ओपेरॉन कहते हैं कि बैक्टीरियल सेल या इकोलाई के अंदर लैक्टोज शुगर अवेलेबल करवाई जाए तो उसके डाइजेशन से रिलेटेड जो ओपेरॉन होगा या लैक्टोज शुगर के डाइजेशन से रिलेटेड ओपेरॉन को हम LAC OPERON कहते हैं। इस LAC OPERON के स्ट्रक्चर को देखते हैं सबसे पहले तो इसमें चार जीन्स होते हैं। First regulatory gene, second promoter gene, third operator gene और लास्ट होता है स्ट्रक्चरल जीन। स्ट्रक्चरल जीन चार होते हैं, तीन होते हैं, जेड, वाई और ए। अब इनके सिंबल भी होते हैं, जैसे लेक आई कह सकते हैं रेगुलेटरी जीन को, लेक पी प्रमोटर को कह सकते हैं, लेक ओ ऑपरेटर जीन को कह सकते हैं, और आगे जो स्ट्रक्चरल जीन को lac Z, lac Y, lac A genes कहते हैं। ये कंपोज्ड ओपेरॉन है LAC OPERON. इसके अंदर दो स्टेप्स होगी, यदि मीडियम के अंदर लैक्टोज शुगर नहीं है और यदि है। यदि नहीं है तो रिप्रेशन होगा, मतलब ओपेरॉन स्टार्ट नहीं होगा। कैसे नहीं होगा, क्या कारण होता है, देखते हैं हम कि अगर मीडियम के अंदर लैक्टोज शुगर नहीं है तब क्या होता है, रेगुलेटरी जीन के द्वारा एक एमआरएनए बनता है और उससे प्रोटीन बन जाता है जिसे हम रिप्रेसिव प्रोटीन कहते हैं। ये टेट्रामेरिक होता है और ये ऑपरेटर जीन से जाके बाइंड हो जा, हो जाता है, जिसकी वजह से प्रमोटर जीन का एक्टिवेशन नहीं होगा और आगे की प्रोसेस चलेगी नहीं जब मीडियम के अंदर लैक्टोज शुगर नहीं है। लेकिन जब हम लैक्टोज शुगर अवेलेबल करवा देते हैं सेल को मीडियम के अंदर तो डी रिप्रेशन देखने को मिलेगा, मतलब जीन एक्सप्रेशन होगा और लैक्टोज शुगर है एक प्रकार का इंड्यूसर का काम करेगी इस दौरान। तो डी रिप्रेशन किस दौरान हो, किस तरह से होता है, जब सेल को लैक्टोज शुगर अवेलेबल करवाई तो ये बॉक्स है, ये पूरा बॉक्स समझना है कि बैक्टीरियल सेल है और बाहर का मीडियम है। जब लैक्टोज शुगर सेल में आती हैं तो जो रेगुलेटरी जीन के द्वारा जो रिप्रेसर प्रोटीन बन रहा था उस प्रोटीन से यह शुगर जुड़ जाती है, जिसकी वजह से रिप्रेसर प्रोटीन का इनएक्टिवेशन हो जाता है बाय कन्फर्मेशनल चेंजेस, जिसकी वजह से यह रिप्रेसर प्रोटीन अब क्या करेगा, ऑपरेटर से बाइंड नहीं हो पाएगा। इस कंडीशन में RNA polymerase enzyme promoter gene से जाके बाइंड हो जाएगा और आगे के जो जीन से प्रमोटर जीन जब एक, का एक्टिवेशन हो जाता है तब क्या होता है, जो स्ट्रक्चरल जीन है जेड वाई ए वो एक्टिवेट होकर एक पॉलीसिस्ट्रॉनिक एमआरएनए बनाएंगे और पॉलीसिस्ट्रॉनिक एमआरएनए से तीन अलग-अलग प्रकार के प्रोटीन और तीन डिफरेंट टाइप के एंजाइम्स बन जाएंगे। इन एंजाइम्स के नाम है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, गैलेक्टोसाइड फर्मिएज और गैलेक्टोसाइड ट्रांसएसिटाइलेज। जब तीनों के फंक्शंस होते हैं, जब सेल में लैक्टोज आती है तो उसका डाइजेशन करना होता है, तो बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम क्या करता है, उस लैक्टोज शुगर को बीटा डी ग्लूकोज और बीटा डी गैलेक्टोज नाम की दो मोनोसेकेराइड में तोड़ देता है। नेक्स्ट गैलेक्टोसाइड परमिएज एंजाइम एक चैनल प्रोटीन होता है खुद ही, तो ये एक सेल मेम्ब्रेन में जाकर लैक्टोज के लिए सेल की परमिएबिलिटी को बढ़ा देता है। नेक्स्ट आता है गैलेक्टोसाइड एसिटाइलेज। यह गैलेक्टोसाइड एसिटाइलेज एक प्रकार का डिटॉक्सिफाइंग एजेंट होता है। जब आपने लैक्टोज सेल को अवेलेबल करवाई तो उसके साथ में कुछ टॉक्सिक मॉलिक्यूल होते हैं जिन्हें हम थायोगैलेक्टोसाइड्स कहते हैं। ये थायोगैलेक्टोसाइड्स भी सेल में लैक्टोज के साथ में एंटर हो जाते हैं और इस वजह से इनको डिटॉक्सिफाई करना ज़रूरी होता है। तो क्या होता है कि गैलेक्टोसाइड एसिटाइलेज उन थायोगैलेक्टोसाइड्स को एसिटाइलेशन के द्वारा, मतलब कि उन पर एसिटिल ग्रुप जोड़ देता है एसिटाइल कोएंजाइम ए से लेकर, ताकि वह इनएक्टिव हो जाए। तो थायोगैलेक्टोसाइड्स पर जब एसिटाइल ग्रुप जुड़ जाता है तो वह इनएक्टिव हो जाते हैं और उन पर से उनका सेल पर कोई इफेक्ट नहीं होता है। इस तरह से एक्सप्रेशन होता है, कह सकते हैं डी रिप्रेशन होता है। यहाँ पर एक कॉम्प्लेक्स और है जिसको मैं आपको बता रहा हूँ कि सेल मेम्ब्रेन में एक एंजाइम होता है, इफेक्टर एंजाइम, जिसको हम एडिनाइल साइक्लेज कहते हैं। ये एडिनाइल साइक्लेज एटीपी को साइक्लिक एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट नाम के एक सेकेंडरी मैसेंजर में कन्वर्ट करता है और यह एंजाइम यह इसके बनने के बाद में साइक्लिक एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट एक प्रोटीन है, कैप जिसको कहते हैं, कैटाबोलाइट जीन एक्टिवेटर प्रोटीन, इसका एक और नाम होता है सीआरपी।
Cyclic adenosine monophosphate receptor protein, CRP या कैप और साइक्लिक एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट दोनों ही जुड़कर एक कॉम्प्लेक्स बनाते हैं और ये कॉम्प्लेक्स प्रमोटर जीन से जुड़ जाता है, जिसकी वजह से जीन एक्सप्रेशन होता है। तो हमें जीन एक्सप्रेशन करवाने के लिए आरएनए पॉलीमरेज और यह कैप वाला कॉम्प्लेक्स दोनों ही चाहिए होता है। लेकिन जब आपने सेल को कुछ कंडीशंस अप्लाई करते हैं, जैसे यदि हम सेल को ग्लूकोज के मीडियम में डाल दें तो क्या होता है, ग्लूकोज एंटर होता है और ग्लूकोज एडिनाइल साइक्लेज को रिप्रेस कर देगा, जिसकी वजह से कॉम्प्लेक्स बन नहीं पाएगा और आगे एक्सप्रेशन होता नहीं है। तो इससे अब हमारे को पता चलता है जब ग्लूकोज सेल को अवेलेबल करवाया जाता है तब LAC OPERON एक्टिवेट नहीं होता है, लेकिन जब लैक्टोज अवेलेबल है तब सेल एक्सप्रेशन या कह सकते हैं जीन एक्सप्रेशन होगा और लैक्टोज का डाइजेशन होगा। लेकिन तीसरी कंडीशन ऐसी अप्लाई करें जिसमें हम मीडियम में ग्लूकोज भी डाल दें और लैक्टोज भी डाल दें, तब क्या होता है, डाइऑक्सिक ग्रोथ देखने को मिलेगी। डाइऑक्सिक ग्रोथ में ऐसा होता है कि, कि सेल पहले ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन करेगी, जब तक सेल में ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन चल रहा है तब तक उसके अंदर LAC OPERON एक्टिवेट नहीं है। लेकिन जब ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन कंप्लीट हो जाता है तब लैक्टोज का यूटिलाइजेशन होगा या उपयोग होगा और तब जीन एक्सप्रेशन होगा, क्योंकि जब तक ग्लूकोज प्रेजेंट है तब तक LAC OPERON स्टार्ट नहीं हो सकता, क्योंकि वह एडिनाइल साइक्लेज को रिप्रेस करता है। इस वजह से डाइऑक्सिक ग्रोथ देखने को मिलेगी। अगर इसका ग्राफ देखें तो इसमें अपने को लॉग फेज मिलेगी पहले ग्लूकोज की, फिर एक लेग फेज आ जाएगी, फिर, फिर वापस लैक्टोज की लॉग फेज मिलेगी, तो डाइऑक्सिक ग्रोथ देखने को मिलती है। यहाँ कुछ इंड्यूसर्स बता रहा हूँ, जैसे मैं एक इंड्यूसर होता है, यहाँ पर ये जो कॉम्प्लेक्स है साइक्लिक एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट और कैप का कॉम्प्लेक्स है, ये जीन एक्सप्रेशन की स्पीड को 50 गुना बढ़ा देता है। एक इंड्यूसर होता है, सिंथेटिक इंड्यूसर होता है जिसको कहते हैं आईपीटीजी। आईपीटीजी की फुल फॉर्म होती है आइसोप्रोपिल बीटा ओ थायोगैलेक्टोपायरानोसाइड्स। या आईपीटीजी जो होता है सेल के अंदर अगर अपना अवेलेबल करवा दे सेल को, तो ये ग्लूकोज के लैक्टोज के साथ में सेल में आता है और ये क्या करता है, रिप्रेसेड प्रोटीन से जाके जुड़ जाता है, जिसकी वजह से रिप्रेसेड प्रोटीन इनएक्टिव हो जाता है। सेम एक प्रकार का ये रिप्रेसेड प्रोटीन को रोकने का तरीका है। तो ये जीन एक्सप्रेशन का प्रमोटर हो गया है, तो एक सिंथेटिक इंड्यूसर होता है। एक केमिकल होता है जिसको कहते हैं एक्सगेल। एक्सगेल की फुल फॉर्म होती है five bromo four chloro three indole galactopyranosides. ये जो एक्सगेल होता है, अगर एक्सगेल को किसी सेल के मीडियम में अपन डाल देवें तो एक्सगेल का जो कलर होता है वो वाइट कलर का होता है।
यदि हम सेल के अंदर डालते हैं इसका कॉलोनी का कलर यदि ब्लू कलर हो जाए तो हमारे को ये चीज़ पता चलेगी कि जीन एक्सप्रेशन हो रहा है, मतलब कि LAC OPERON स्टार्ट है। यदि कॉलोनी का कलर ब्लू नहीं होए, वाइट ही रहे, तो LAC OPERON स्टार्ट नहीं है। तो इससे इसको हम इस टेक्निक को कहते हैं ब्लू वाइट स्क्रीनिंग कहते हैं इसको। इस टेक्निक के थ्रू हम जीन एक्सप्रेशन को चेक कर सकते हैं कि जीन एक्सप्रेशन हो रहा है नहीं हो रहा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि एक्स गेल जब आप सेल में अवेलेबल करवाते हो तो एक्स गेल को यहाँ पर अगर जीन एक्सप्रेशन हो रहा होता है तो बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम बन रहा होता है, और यह एंजाइम क्या करता है, उस एक्स गेल को एक प्रोडक्ट में बदल देता है जिसका कलर ब्लू होता है। इस वजह से कॉलोनी पूरी ब्लू हो जाती है। लेकिन जब ओपेरॉन स्टार्ट नहीं है तो एंजाइम भी नहीं है, एंजाइम नहीं है तो उसको कन्वर्ट भी नहीं कर सकते, इस वजह से कॉलोनी वाइट ही रहेगी। तो इससे ब्लू वाइट स्क्रीनिंग से आप ओपेरॉन को चेक करते हैं कि कौन सा ओपेरॉन या किस तरह से ओपेरॉन स्टार्ट है या नहीं है। Thank you.